Hello traders, welcome to Trendline Stocks. और देखिए, अगर आपको वेल्थ क्रिएशन करनी है तो आपको एक अच्छा स्मॉल कैप ढूंढने की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि रिस्क तो भले ही ज्यादा होता है स्मॉल कैप शेयरों में, लेकिन जो पैसा स्मॉल कैप बना के देता है वो मिड कैप और लार्ज कैप कभी भी नहीं बना के दे सकते। और आरती ड्रग्स एक ऐसा ही स्टॉक है जो स्मॉल कैप का ये स्टॉक है, लेकिन इसके अंदर जो पोटेंशियल है वो अमेजिंग है। एक्टिव फार्मास्यूटिकल्स इंग्रेडिएंट्स यानी कि ए पी आई जिसको हम बोलते हैं, वो मैन्युफैक्चर ये करता है। मेजरली देखिए उसी से इसका रेवेन्यू आता है और ये हिंदुस्तान में बहुत बड़ा ए पी आई मैन्युफैक्चरर है। ए पी आई को सिंपल भाषा में आपको समझाऊं तो क्या होता है, जो आप टैबलेट्स खाते हैं, कैप्सूल्स खाते हैं, वो जिस केमिकल कंपाउंड से बने होते हैं वो केमिकल कंपाउंड देखिए अलग अलग ए पी आई से बनते हैं, और वो ए पी आई मतलब वो रॉ मटेरियल फार्मास्यूटिकल कंपनी के लिए आरती ड्रग्स बनाती है। यानी कि जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं वो इनकी क्लाइंट्स हैं, उनको ये ए पी आई बना के देती हैं। और कुछ स्पेशलाइज्ड यहाँ पर ए पी आई हैं जिनके अंदर ये लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है। मैं इनकी आपको भी इन्वेस्टर प्रोफाइल की एक झलक दिखाऊंगा तो आपको पता चलेगा कितने ज्यादा देशों के अंदर ये अपने प्रोडक्ट को सप्लाई करते हैं। एक्सपोर्ट बहुत जबरदस्त है इस कंपनी का, और सबसे बड़ा जो रेवेन्यू इनका कलेक्शन होता है वो होता है एशिया से, जो कि है इक्यावन परसेंट। अब इस स्टॉक के अंदर देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंटरेस्टिंग यहां पर न्यूज आ रही है कि बीस तारीख को होने वाली इनकी जो मीटिंग है उसके अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है आपको bonus share दे सकते हैं अगर आपके पास ऑलरेडी आरती ड्रग्स के शेयर्स हैं तो। यानी कि बोनस शेयर, यानी कि एक शेयर के ऊपर एक शेयर या दो शेयर या फिर कितने शेयर दे सकती है, वो सारी चीजें उसी प्रपोजल के बाद फाइनलाइज होंगी जो बीस तारीख को कंसीडर किया जा रहा है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा। अगर आप इसकी पास्ट परफॉर्मेंस देखेंगे तो एक साल के अंदर इस कंपनी ने चार गुना किया है आपका पैसा। देखिए, मानता हूं ये बात कि स्मॉल कैप्स के अंदर बेसिकली ज्यादा रिस्क होता है अगर कंपेयर करें मिड कैप से या फिर लार्ज कैप से, लेकिन जिस तरीके की रिटर्न प्रोफाइल आरती ड्रग्स की है वो सारी चीजें इस स्टॉक के लिए निगेटिव हो जाती हैं, गलत हो जाती हैं, और बहुत ही शानदार ये स्टॉक निकल के आता है। सबसे पहले आपको लेके चलता हूं, इनकी एक हल्की सी ओवरव्यू दिखाता हूं इन्वेस्टर प्रोफाइल का F Y twenty twenty one का, और उसके बाद में हम लोग आगे की तरफ इसके ऊपर चर्चा करेंगे किस तरीके से पोजीशन है चार्ट्स के ऊपर। देखिए, ये है आरती ड्रग्स की इन्वेस्टर्स प्रेजेंटेशन की कॉपी, जिसके अंदर इन्होंने बहुत अच्छी तरह से अपने आप को यहाँ पर एक्सप्लेन किया है, अपनी फैसिलिटी को, अपनी कंपनी के बारे में। तो देखिए, ये कंपनी इतने सारे ड्रग्स के अंदर लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है वर्ल्ड के अंदर, जिसके अंदर से नीमोस्लाइड आता है, मेटफॉर्मिन आता है और भी बहुत सारे यहाँ ड्रग्स के नाम दिए हुए हैं। मतलब ये इतना बड़ा प्रोड्यूसर है कि किसी भी देश में वो मेडिसिन अगर मैन्युफैक्चर होती है तो उसका ए पी आई इंडिया से ही जाता है और आरती ड्रग्स ही उसको देता है।
इसके अलावा देखिए बारह मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं, हंड्रेड प्लस से ज्यादा कंट्रीज के अंदर इनका एक्सपोर्ट का काम है, पंद्रह सौ से ज्यादा इनके एम्प्लॉइज हैं, फिफ्टी प्लस से ज्यादा इनके ए पी आई मॉलिक्यूल्स हैं, अस्सी प्लस से ज्यादा फिनिश प्रोडक्ट्स ये बनाते हैं और अप्रोक्सीमेटली चौंतीस परसेंट एक्सपोर्ट रेवेन्यू इनका है। तीन हजार पांच सौ अट्ठासी मैट्रिक टन इनकी मंथली ए पी आई कैपेसिटी है। देखिए सर, ये कोई सीमेंट प्लांट नहीं है, ये एक ड्रग्स प्लांट है जो बेसिकली एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट बनाता है और एक क्वांटिटी देख के आप हैरान हो जाएंगे, पैंतीस सौ अट्ठासी यानी कि अप्रोक्सीमेटली छत्तीस सौ मैट्रिक टन की मंथली इनकी कैपेसिटी है। Thirty four thousand seventy one square metre के अंदर इनका ए पी आई प्लांट area है। टोटल जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग है जहां पर ए पी आई मैन्युफैक्चर करते हैं, चौंतीस हजार इकहत्तर स्क्वायर मीटर के अंदर वो सारे प्लांट का एरिया आता है। बहुत ही शानदार है। इनका रेवेन्यू सी ए जी आर देखेंगे थर्टीन परसेंट है, एबिटा सी ए जी आर देखेंगे ग्यारह परसेंट से ज्यादा है और पैट जो है वो अप्रोक्सीमेटली बीस परसेंट है कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट की अगर हम बात करें तो। बहुत ही शानदार यहाँ प्रोफाइल आपको दिखाई देगी। इसके अलावा कुछ और की पॉइंट्स इनके बताता हूं मैं आपको। देखिए ये कंपनी देखिए रेवेन्यू वाइज यहाँ पर स्प्लिट किया हुआ है इन्होंने, सबसे ज्यादा बिजनेस इनका ए पी आई से आता है। जैसे मैंने आपको बताया उन्यासी परसेंट इनका जो बिजनेस है वो ए पी आई से आता है। उसके बाद में फॉर्मुलेशन, उसके बाद में स्पेशलिटी केमिकल्स, फिर इंटरमीडिएट्स एंड अदर्स की यहाँ पर भूमिका रहती है, बाकी का इक्कीस परसेंट। तो ये बहुत बड़ी कंपनी है जो ए पी आई मैन्युफैक्चर करती है। अगर इनकी आप पूरे वर्ल्ड मैप में अगर आप इनके एक्सपोर्ट ओवरव्यू को देखें तो यहां आप देखिए ए लेटर से शुरू होती है और जेड लेटर पे खत्म होती है। एक सौ चार कंट्रीज के अंदर ये लोग एक्सपोर्ट करते हैं, ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और एशिया से देखिए इक्यावन परसेंट का इनका रेवेन्यू यहाँ पर आता है, उसके बाद में अफ्रीका से इलेवन परसेंट आता है, नॉर्थ अमेरिका से सेवन परसेंट आता है, यूरोप से थर्टीन परसेंट आता है एंड लैटिन अमेरिका से एटीन परसेंट आता है। बहुत ही शानदार एक्सपोर्ट बिजनेस है इस कंपनी का। तो इतने स्ट्रांग बेस के साथ में ये कंपनी बेसिकली कामकाज करती है। कुछ लोकल क्लाइंटेल लिस्ट अगर आप देखें तो आपको नजर आएगा Pfizer, Cipla, Zydus Cadila, Abbott, Mankind, Sun Pharma जैसी कंपनीज जो है इनके क्लाइंट हैं। टोरेंट फार्मा, एलेम्बिक, ल्यूपिन, ये देखिए सारे बड़े बड़े नाम हैं जो आप बेसिकली स्टॉक मार्केट में देखते होंगे, जिनके जो ऑलरेडी लिस्टेड हैं वो सारे के सारे आरती ड्रग्स के क्लाइंट हैं। यानी कि अब आप सोचिए जब उन कंपनीज का, जो उन फार्मा कंपनीज का बेसिकली बिजनेस इतना बढ़ रहा है तो डेफिनेट सी बात है आरती ड्रग्स का तो बिजनेस बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि वो सभी कंपनीज को, सभी बड़े ब्रांड्स को सप्लाई करते हैं अपने प्रोडक्ट्स। चलिए आगे लेके चलता हूं आपको। आज यानी अट्ठारह अगस्त दो हज़ार बीस को कैसा इसके अंदर बिजनेस हुआ है वो देखने की कोशिश करते हैं। तो देखिए दो हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपए के ऊपर लास्ट ट्रेडिंग प्राइस दिखा रहा है, एक रुपया कम इसका क्लोजिंग प्राइस है आज का।
दो परसेंट से ज्यादा की यहाँ तेजी है, लेकिन दो परसेंट भी बड़ा अमाउंट यहाँ पर बना देता है क्योंकि टिकट साइज बड़ा है, पचास रुपए की तेजी यहाँ दिखा रहा है। और देखिए कल इस स्टॉक के अंदर बहुत जबरदस्त तेजी आई थी, लगभग सात से आठ परसेंट ये स्टॉक ऊपर कल अपराइज दिखाया इसने जब इसके अंदर बोनस शेयर की खबर आई थी। तो अब वो बीस तारीख के बाद में क्लियर हो पाएगा। देखिए जो भी बीस तारीख को यहाँ पर डिसीजन लिया जाता है मैनेजमेंट के द्वारा, मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये कंसीडर कर लिया जाएगा और बोनस शेयर के चलते इस स्टॉक के अंदर भारी तेजी की संभावना अभी हम बता सकते हैं, जता सकते हैं। दो हजार पांच सौ पचास रुपए का इसका जो फिफ्टी टू वीक हाई है, सात अगस्त दो हजार बीस को अभी पिछले हफ्ते इसने लगाया था। चार सौ इक्कीस रुपए का इसका फिफ्टी टू वीक लो है जो तेईस मार्च दो हज़ार बीस को इसने लगाया था। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन देखिए, दो लाख सत्तानवे हजार शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड है, एक लाख ग्यारह हजार शेयरों के अंदर उठाई गई है डिलीवरी, तो परसेंटेज ऑफ डिलीवरी निकल के आती है अप्रोक्सीमेटली सैंतीस पॉइंट चार एक परसेंट की यहाँ पर। उसके बाद में पुराने रिटर्न्स आपको दिखाता हूं, तो यहाँ पर देखिए बहुत जबरदस्त आपको रिटर्न दिखाई देंगे। पुरानी छोटी प्रोफाइल आपको नहीं दिखा रहा हूं, थोड़ी लंबी प्रोफाइल के ऊपर इसके रिटर्न्स आपको दिखाऊंगा। एक साल पहले लगभग साढ़े चार सौ रुपए का ये शेयर था, जो इस वक्त आपको मिल रहा है तेईस सौ पच्चीस रुपए के ऊपर। तो यहां आप देखिए लगभग साढ़े तेईस सौ का इसका भाव हो चुका है, चार सौ परसेंट की तेजी इसके अंदर एक साल के भीतर ही आई है। तीन साल की थोड़ी लंबी प्रोफाइल अगर आपको दिखाता हूं तो इसमें देखिए तीन सौ चौसठ परसेंट से ज्यादा की, लगभग तीन सौ पैंसठ परसेंट की तेजी है। और दस साल की लंबी प्रोफाइल पे देखते हैं तीन हजार तीन सौ तीस परसेंट की यहां पर तेजी आपको दिखाई देगी। आज से दस साल पहले ये स्टॉक बिल्कुल छोटा सा स्टॉक था, साठ बासठ रुपए का ये स्टॉक हुआ करता था, जो अब जाकर यहां पर लगभग तेईस सौ चौबीस सौ रुपए का स्टॉक हो गया है। तो देखिए पिछले दस साल के अंदर भी इसने अपने इन्वेस्टर्स को कितना जबरदस्त मुनाफा कमा के दिया है। अगर आप ऐसे स्मॉल कैप स्टॉक्स पकड़ते हैं तो वो रिस्क फ्री भी होते हैं और कमाई भी करा के देते हैं, क्योंकि देखिए इनका जो बिजनेस है वो एक हेल्थ केयर के ऊपर डिपेंडेंट है, जो कभी कम नहीं होने वाला है। उसकी वॉल्यूम्स हमेशा बढ़ते रहेंगे, दुनिया की पॉपुलेशन हर जगह इंक्रीज हो रही है और सभी लोग बेसिकली ज्यादा से ज्यादा अब मेडिसिन का यूज करने लगे हैं। पिछले दस साल के अंदर मेडिसिन का कंजम्पशन पूरे वर्ल्ड वाइड अगर आप देखें तो बढ़ गया है वो। इसलिए देखिए मेडिसिन बेसिकली एक जरूरत से ज्यादा बिजनेस बन चुकी है और यहाँ पर देखिए फार्मा के अंदर बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज लोगों को दिखाई देने लगी हैं बिजनेस की। आगे आपको लेके चलता हूं, देखिए यहां पर हम लोग देखेंगे इसके चार्ट्स के ऊपर किस तरीके से पोजीशन है, तो बहुत ही शानदार और ब्यूटीफुली प्लेस्ड ये स्टॉक है चार्ट्स के ऊपर। क्लियर कट यहाँ इंडिकेशन दिखा रखा है इसने, एक अप ट्रेंड यहाँ फॉर्म करी है इसने। और देखिए यहाँ मैं आपको दिखाऊंगा एक बहुत अमेजिंग चीज क्या है इस स्टॉक के अंदर। सबसे पहले इसके वॉल्यूम्स यहाँ से हटा देता हूं मैं, थोड़ा सा और आपको बड़ा विजन यहाँ मिल जाएगा। और इसके आर एस आई को भी मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, श्रिंक। अब आप यहाँ देखेंगे अगर तो बेसिकली तो यहाँ देखिए नौ दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर आप नजर डालिए, जो ब्लू लाइन है यहाँ पर जहां मेरा कर्सर है, ये लाइन ये लाइन देखिए इस स्टॉक के लिए एक बेसिकली बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करती है। जब भी इस स्टॉक ने कंसोलिडेशन मोड दिखाया है या फिर ये स्टॉक नीचे आया है, हमेशा नौ दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से टकरा के ये वापस ऊपर की तरफ बढ़ गया है।
बहुत कम चांसेस आपको ऐसे दिखाई देंगे जब इस स्टॉक ने नौ दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को क्रॉस किया हो या क्रैक किया हो। केवल एक पॉइंट मुझे यहां दिखाई दे रहा है, ये जब इसने बेसिकली क्रैक करके अपने इक्कीस दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज तक ही गया, लेकिन उसके बावजूद भी इस स्टॉक ने बेसिकली फिर से एक अप ट्रेंड शो किया है। तो नौ दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो है, बहुत लंबी प्रोफाइल की मैं आपसे बात कर रहा हूं, ये बात अभी की नहीं कर रहा हूं, पिछले तीन चार पांच महीने की अगर आप देखें तो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इस स्टॉक ने बना रखा है अपने नौ दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को। और अभी भी अगर आप देखें तो ये स्टॉक अपने नौ दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर ही यहाँ पर ट्रेड होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो देखिए इस तरह की इसकी प्रोफाइल है और ये बेसिकली बहुत शानदार अपने एक अप ट्रेंड के अंदर है। और यहां पर आप अगर इसके रिट्रेसेबल पाथ को ट्रैक करके और लोअर लेवल्स पर इसके एक पोजीशन बनाते हैं, जो कि है अभी इसका बेसिकली uh, यही नौ दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, और ये दिखाई दे रहा है इक्कीस सौ चौरानवे रुपए के ऊपर, तो यहां से आपको बेसिकली काफी अच्छे रिटर्न्स आते हुए दिखाई दे सकते हैं। मैं आपको बता देता हूं ये स्टॉक अपने बिल्कुल हाइज के आसपास चल रहा है और इस स्टॉक के अंदर अभी कुछ नीचे गिरावट आने के कोई चांसेस बनते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। इनके बेसिकली उस दौरान भी जब कोरोना का इंपैक्ट था उस दौरान भी इनके एक्सपोर्ट्स बढ़े हैं। तो आप सोचिए अब जब बेसिकली यू एस के अंदर भी और बाकी सारे देशों के अंदर भी मेडिसिन्स बहुत ज्यादा जोरों से बन रही हैं, तो यहां पर इनका आने वाले क्वार्टर्स के अंदर एक्सपोर्ट का जो एंटिसिपेशन है वो यहां से भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये स्टॉक और नई ऊंचाइयों को छूने का दमखम रखता है, ऐसा यहां पर हम लोग अभी एंटिसिपेट कर सकते हैं इस स्टॉक के अंदर। तो देखिए मेरा सिर्फ यही कहना है आपको कि यहां से इन लेवल से आप इसके अंदर डेफिनेटली एक बाइंग पोजीशन बना सकते हैं और इन लेवल से भी आपको एक बहुत अच्छे रिटर्न्स आते हुए दिखाई दे जाएंगे। अभी मैं आपको इसकी आर एस आई की कंडीशन दिखाता हूं, तो आप देखेंगे आर एस आई इसका बहुत लंबे टाइम से, मतलब मार्च के लो से अपने ये अपने हाई ट्रेंड के अंदर, ये मतलब ओवर वैल्यूड जोन के आसपास ही यहाँ पर आपको फ्लोट होता हुआ दिखाई देगा। देखिए जैसे कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि ये स्टॉक बेसिकली बहुत ही जबरदस्त अप ट्रेंड के अंदर है और इसने बहुत ज्यादा नीचे का मूव दिखाया नहीं है अभी तक। और देखिए किस तरीके से नौ दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को बेसिकली रिस्पेक्ट देता हुआ आगे की तरफ बढ़ता गया है, वही सारी चीजें आर एस आई पे यहाँ पर बेसिकली रिफ्लेक्ट हो रही है। और अभी भी ये स्टॉक इसी जोन के अंदर रहने वाला है या फिर इस जोन के आसपास ही रहने वाला है, तो इस स्टॉक के अंदर डाउन साइड जो है बहुत ज्यादा लिमिटेड है। इसलिए आप एक्सपेक्टेशन ऐसी मत रखिएगा कि ये स्टॉक गिरेगा उसके बाद आप इसके अंदर पोजीशंस बनाएंगे। अगर आप इस लेवल के ऊपर भी इसके अंदर पोजीशन बनाते हैं तो आपको आने वाले टाइम में बहुत अच्छा मुनाफा हो सकता है। मेरा पर्सनली ये सजेशन आपको रहेगा कि क्यू टू के रिजल्ट्स तक आप इसके अंदर जरूर वेट करें। अगर शॉर्ट टर्म नजरिया हो भी आपका तो भी एटलीस्ट ढाई से तीन महीना अभी वेट करें। क्यू टू के रिजल्ट्स के बाद में आप इसको सेल आउट करेंगे तो यहाँ पर बहुत शानदार आपको रिटर्न्स आते हुए दिखाई देंगे। जिस हिसाब से एक साल के अंदर ही इसने चार सौ परसेंट का रिटर्न दिया है और आने वाला क्वार्टर तो बहुत इंपॉर्टेंट है इसके लिए, क्योंकि सेल्स इनकी बढ़ती भी आपको वहां नजर आएगी, ऐसा एस्टिमेशंस लगाया जा रहा है। तो देखिए ये था आरती ड्रग्स के बारे में पूरा एनालाइजेशन जो मैंने आपको यहाँ पर करके दिखाया है और किस तरीके से यहाँ पर एक उछाल आने की संभावना है बीस तारीख के बाद में, जब इनका मैनेजमेंट डिसीजन लेगा कि बोनस शेयर कितने और कैसे देने हैं। तो इस वीडियो के अंदर दी गई इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर भी जरूर करें। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, जय हिंद।